देखिए question दिया हुआ, क्या दिया हुआ, if a1, a2 up to an are any real number n, n is any positive integer then, कुछ sigma notation के साथ है, statistics से बेस question है, ai square less than ai का whole square, n into like this, या ऐसा question दिया हुआ, अब दिहान से समझें, तो हम एक चीज समझ पा रहे हैं, कि a1 to an दिया हुआ है, हम चाहें तो value ले ले जैसे a1 की 1 ले ले, a2 की 2 ले ले, 2 तीन तम ले ले, काफी है, तब ही ले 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 तो चलेगा, तो n 3 माल ले आपने, तो sigma ai कितना होगा, 6, और sigma ai square कितना होगा बिटा, इनके square करो, तो 9 plus 4 plus 1, यानि 14, अब आप relation देखिए, n into ai square, n मतलब हो गया 3, 3 into 14 करो गया आप, 42, और यहाँ पर दिया sigma ai का square, sigma ai का square मतलब 36, तो 42 से बड़ा 36 तो नहीं होता, यह खतम, अब यहाँ देखो, यह इधर की तरफ दिया, यह सही है, क्योंकि 42 greater than equal to 36, यहाँ पर n ही नहीं, तो n नहीं है, तो 14 greater than 36 नहीं होगा, तो यह गलत है, इसका मतलब आप इसका answer easily भी लगा सकते थे, right, no doubt,